जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को ये बताने वाला हूं कि बहुत सारे बच्चों का लगातार ये कमेंट आ रहा है कि ये बता दीजिए कि आखिर बीएसएफ ट्रेडमैन की नई भर्ती कब आ रही है, इस भर्ती में क्या बदलाव होने वाले हैं, ये चीज़ें मैं आप सबको इस वीडियो में बताने वाला हूं। चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं और सारी जानकारी मैं आप सबको इस वीडियो में प्रोवाइड कराता हूँ। उससे पहले आप सबको बता दें, यहाँ पर भर्ती के बारे में जानकारी देने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि यदि आप तैयारी कर रहे हैं किसी भी गवर्नमेंट जॉब की, तो आपके अंदर कहीं ना कहीं ये सवाल चल रहा होगा कि जब लगातार बीएसएफ ट्रेडमैन की भर्ती आ रही थी तो आखिर इस भर्ती को रोकने का क्या कारण हो सकता है, आखिर ये भर्ती रोकी क्यों गई। तो चलिए हम इस टॉपिक पर पहले बात कर लेते हैं। आपको मैं बता दूं यहाँ पर कि बीएसएफ ट्रेडमैन की जिस प्रकार से भर्ती हर साल देखने को मिली है, बच्चों के अंदर कहीं ना कहीं चल रहा है दो हज़ार चौबीस में भी ये भर्ती देखने को मिलेगी। तो आप मेरे पीछे यहाँ पे एक नोटिस देख सकते हैं, इसमें क्या कुछ बताया गया है। ये नोटिस हमारे पास एक बच्चे द्वारा भेजा गया है और यह बच्चा एक गवर्नमेंट जॉब में है जो कि बीएसएफ ट्रेड्समैन का ही ये जॉब कर रहा है। अगर बात की जाए तो ये यहाँ पे कुक में जॉब कर रहा है। किसमें कर रहा है? कुक में जॉब कर रहा है। और आप सभी जानते हैं पिछली बार ट्रेड्समैन की जो भर्ती निकल के आई हुई थी, इसमें जो कुक की वैकेंसी निकल के आई हुई थी, वाटर कैरियर की वैकेंसी जो निकल के आई हुई थी, इन सभी में मांगा गया था कि N S Q F level five का सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब जिसके पास था उसकी जॉब यहाँ पे लग गई, लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो यहाँ पे फर्जी बनवा कर गए थे, फर्जी बनवा कर गए थे। इस कारण से इनका सिलेक्शन तो हो गया बीएसएफ में, लेकिन अब यहाँ पे जब वेरिफिकेशन हो रहा है इनके एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट का, यानी N S Q F level first जब यहाँ पे वेरिफिकेशन हो रहा है तो उसमें ये बच्चे बाहर हो रहे हैं। देखिए बीएसएफ की तरफ से इनके पास एक नोटिस भेजा गया है और नोटिस में क्या बताया गया है इस बात को अच्छे से समझिएगा। इसमें यह बताया गया है, ध्यान से देखिएगा, ये नोटिस यहाँ पे इकतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस को इनके पास भेजा गया था। ठीक है, सब्जेक्ट लिखा गया है यहाँ पे, यहाँ पे बताया गया है शो केस, यहाँ पे नोटिस, ठीक है, नोटिस बताया गया है फेक है आप सभी, यहाँ पे बताया गया है फेक है स्किल ट्रेनिंग सर्टिफिकेट, यानी जो N S Q F level certificate बच्चे ने लगाकर फॉर्म अप्लाई किया था और सिलेक्शन हो गया, और सिलेक्शन होने के बाद जब इनका वेरिफिकेशन हो रहा है डॉक्यूमेंट का, यानी बाकी सब तो ठीक ही होगा, टेंथ की मार्कशीट ट्वेल्थ की मार्कशीट तो जेन्युइन होगा, लेकिन इन्होंने जो N S Q F level first certificate बनवाया था वो यहाँ पे कहीं से फर्जी बनवा लिया था हज़ार दो हज़ार रुपये देकर। कहाँ से बनवाया जानकारी तो नहीं है, लेकिन इन्होंने कहीं से फर्जी बनवा लिया था। और मैं आप सभी को पिछली भर्ती से बताते जा रहा हूँ, कोई भी अगर आप एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनवा रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो आप बिल्कुल जेन्युइन तरीके से बनाइएगा। अभी इनके साथ क्या होने वाला ध्यान देखिएगा। इनको बताया गया है, इनको कहा गया है कि आपका जो N S Q F level first certificate है उसे यहाँ पे वेरिफिकेशन किया गया उसका, और ये यहाँ पे फेक पाया गया है। ठीक है, तो आप इसके उपलक्ष्य में अगर कुछ कहना चाहते हैं या फिर अपने बचाव में कुछ बताना चाहते हैं बताइए, नहीं तो आप सबको यहाँ पे जॉब से बाहर किया जाएगा। ये चीज़ें इनको बता दी गई है। अब इनकी जॉब जो है वो इनके हाथ से जा रही है। ठीक है, इनकी जॉब जो है बीएसएफ की वो हाथ से जा रही है। तो आगामी भर्ती के लिए आपको यहाँ पे सतर्क हो जाना है और सतर्क इस बात का होना है कि आपको किसी भी डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पे फर्जी बनवाकर फॉर्म नहीं अप्लाई करना है।
जेन्युइन बनवाइए, फर्जी में आपको नहीं परेशान होना है, ठीक है। यहाँ पे साफ साफ बता दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे it is to it is to inform, ये देखो बताया इन्फॉर्म बताया गया है you that your skill training certificate for the period from, यहाँ बताया गया है कब से कब तक आपने एक्सपीरियंस लिया था, वो चीज़ यहाँ बताई गई है कि 13 सितंबर 2020 से लेकर 15/10/2022 have been verified from issued an authority. देखिए यहाँ बताया गया है कि जिसके द्वारा यहाँ पे अथॉरिटी इसको दिया गया है NSQF level first certificate को, वो यहाँ पे फर्जी है। तो अगर आपने भी बीएसएफ सेलेक्ट हो चुके हो बीएसएफ में और आपने अगर कोई गलत सर्टिफिकेट लगाकर अपना अपने या फिर फर्जी सर्टिफिकेट लगाकर अपने अगर आपने सिलेक्शन लिया है तो आपको आगे चल के यहाँ पे समस्या हो सकती है। तो अगर आप नए बच्चे हैं जो नई भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, अगर आपको बीएसएफ ट्रेडमैन में जाना है तो अगर आप कुक के लिए फॉर्म भरते हैं या वाटर कैरियर के लिए फॉर्म भरते हैं या फिर वेटर के लिए फॉर्म भरते हैं तो इन तीनों के लिए यहाँ पे N S Q F level first का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, नहीं तो आप सब भी यहाँ पे बाहर कर दिए जाओगे। यदि आपके पास यहाँ पे फर्जी अगर आप कहीं से बनवा कर चार छः सौ रुपये में या फिर हज़ार रुपये दो हज़ार बना कर अगर आप फर्जी कहीं लगवाते हैं तो आपके सिलेक्शन होने के बाद भी आपको अपनी जॉब से हाथ धोना पड़ सकता है। इन चीज़ों से आपको सावधान रहना है। और बात करते हैं नई भर्ती के बारे में, चलिए फिर आपको बता देते हैं। और हाँ, fake experience certificate, fake NSQF level, ये सारी चीज़ें अब आपको आगे से नहीं बनवाना है। बाकी अगर अब देखा जाए इनके साथ क्या होगा, ये तो अब इनको इनको ही पता होगा कि आखिर जॉब से इनको अब बाहर होना पड़ेगा। तो ऐसी गलती आप बिल्कुल मत करिएगा आगामी भर्ती में, ठीक है। अब हम बात करते हैं नई भर्ती के बारे में। देखिए बीएसएफ ट्रेडमैन की जिस प्रकार से हर एक साल भर्ती देखने को मिल रही थी, बच्चों को कहीं ना कहीं आशा थी कि इस बार भी भर्ती देखने को मिलेगी और एक नई भर्ती 2024 में देखने को मिलेगी। अगर वैकेंसी की बात करें, यहाँ पर पहले बताया गया था 2140 पदों पर वैकेंसी आएगी, लेकिन इस वैकेंसी को यहाँ पर बढ़ाकर कम से कम 3000 प्लस वैकेंसी कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इसको लेकर आप बिल्कुल यहाँ पर निधड़क रहिए, कोई भी दिक्कत यहाँ पर आप सभी को नहीं होने वाला। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं इस वीडियो में कि यदि आप बीएसएफ ट्रेडमैन की नई भर्ती इंतजार कर रहे हैं तो आप अगर किसी भी ट्रेड में फॉर्म भरना चाहते हैं, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं, जैसा कि आप सभी कुक में फॉर्म भरना चाहते हो या फिर वाटर कैरियर में फॉर्म भरना चाहते हो या फिर आप सभी यहाँ पे वेटर में फॉर्म भरना चाहते हो, अगर आप इन तीन ट्रेडों में फॉर्म भरना चाहते हो तो आपके पास N S Q F level first का सर्टिफिकेट होना चाहिए, वो भी जेन्युइन तरीके से। मैं आपको बता दूँ, यह एक स्किल है, इसको आपको सीखना चाहिए। और ये एक बात करें तो ये गवर्नमेंट, मतलब एक बात की जाए तो इसको आपको कोर्स करना ही पड़ेगा, वही जेन्युइन माना जाएगा, फर्जी नहीं बन सकता। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट चलो मान लेते हैं कहीं आप कुछ पैसे देकर बनवा ले रहे हो, क्योंकि वो गवर्नमेंट नहीं है या फिर कोई इतना अथॉरिटी उसकी नहीं है, ठीक है, मतलब वैसे ही चल जा रहा है। लेकिन एनएसक्यूएफ में आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, इसको आप सभी नज़रअंदाज मत करिएगा। अगर आप इन तीनों पे फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे N S Q F first certificate लेकर जाना ही होगा और भी जेन्युइन बनाना होगा। यदि आप बहुत सारी ट्रेडें आती हैं, बार्बर की आती हैं, टेलर की आती हैं, सफाई कर्मचारी की आती हैं और काफ़ी सारी ट्रेडें वाशरमैन की आती हैं, आप उसके लिए सिर्फ टेंथ और प्लस दो साल का एक्सपीरियंस लगाकर भी फॉर्म भर सकते हो। तो मैं कहता हूं कि आप बनवा, अगर कहीं से आप जेन्युइन किए हो, तो आप भरिएगा इस ट्रेड में, अगर नहीं किए हो तो आप इनको जाने दीजिए, स्किप कर देना, बाकी ट्रेडों में आप फॉर्म अप्लाई कर देना, जिससे आपको बाद में जॉब में कोई रिस्क ना हो, ठीक है। अब नेक्स्ट भर्ती की बात कर रहे थे, नेक्स्ट भर्ती आप सबकी आने वाली है, कम से कम तीन हज़ार प्लस वैकेंसी आपको देखने को मिलने वाली है। और बात की जाए तो जिस प्रकार से नोटिस जो बच्चे सिलेक्ट हो चुके हैं बीएसएफ में और फर्जी एनएसक्यूएफ लेवल लगाकर सिलेक्ट हुए हैं, उन सभी के साथ ये सारी चीज़ें हो रही हैं। और जैसे ही ये सारी चीज़ें या फिर वेरिफिकेशन जैसे यहाँ पे क्लियर हो जाएगा, उसके बाद फिर बीएसएफ की एक नई भर्ती आ जाएगी। और भर्ती इसी कारण से यहाँ पे डिले हो रही है, बाकी आपकी भर्ती यहाँ पे मई के महीने में ही देखने को मिलने वाला था, उससे डिले नहीं होता, क्योंकि हर साल देखा जाए सबसे पहले बीएसएफ ट्रेडमैन की भर्ती आती है, बाकी फोर्सेस की भर्ती बाद में आती है। और पिछली बार भी आपने देखा होगा 2023 में, तो अब की बार आईटीबीपी पहले भर्ती निकाल दिया और बीएसएफ ने अभी तक यहाँ पर ट्रेडमैन की भर्ती नहीं निकाली है। चिंता नहीं करना है, आगे आने वाले समय में बात करें दो महीने के अंदर आप सभी को बीएसएफ ट्रेडमैन की भर्ती देखने को मिल जाएगी। चिंता नहीं करना है, सिर्फ आपको अपने प्रिपरेशन पर ध्यान देना है। अगर आप रनिंग की तैयारी करेंगे, एग्जाम की तैयारी करेंगे तो आप इसमें जॉब लेकर जाएंगे। अगर सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं, इसमें सबसे पहले आप सभी का इसमें भी बात करें तो आप सभी का एग्जाम होने की संभावना बताई जा रही थी। क्या हो रही थी कि सबसे पहले आप सभी का इस भर्ती में एग्जाम होगा, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है, बीएसएफ ट्रेडमैन की 2024 की जो नई भर्ती आ रही है इसमें भी आप सभी का पहले फिजिकल होने वाला है। क्या होने वाला है? पहले आप सभी का फिजिकल होगा, फिर आप सभी के यहाँ पर एग्जाम होंगे, ठीक है। पहले फिजिकल होगा, फिर एग्जाम होगा, उसके बाद आप सभी का यहाँ पर ट्रेड टेस्ट और डीवी होने वाला है, ठीक है। तो लग जाइए तैयारी में, जैसे भी जो कुछ होगा मैं आप सभी को समय समय पर जानकारी देता रहूंगा चैनल के माध्यम से। और आगामी दो महीने में आप सभी को बीएसएफ ट्रेडमैन की भर्ती देखने को मिलने वाला है। बहुत सारे बच्चे लगातार कमेंट कर रहे थे कि आप बीएसएफ ट्रेडमैन पर वीडियो क्यों नहीं बना रहे हो, क्या अपडेट नहीं है? सही बताएं अपडेट नहीं था मेरे पास, लेकिन जैसे भी मेरी मुझे थोड़ी भी अपडेट मिली तो मैं आप सबके लिए वीडियो बनाना शुरू कर दिया ताकि आपको इसके बारे में एक सही तरीके की जानकारी मिल सके और जो बच्चे इसकी पर्सनली तैयारी कर रहे हैं बीएसएफ ट्रेडमैन की, वो अपनी तैयारी को अच्छी तरीके से कर सकें, ठीक है। तो लग जाए तैयारी में, समय आपके पास बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक है। पहले दौड़ होगा मैं मानता हूँ, लेकिन एग्जाम में भी कॉम्पिटिशन अब बीएसएफ ट्रेडमैन में बढ़ चुका है। बात करें एज को लेकर, बहुत सारे बच्चे परेशान थे। एज क्या है, अट्ठारह साल से लेकर पच्चीस साल के बच्चे फॉर्म भर सकते हैं जनरल के। बाकी एस सी एस टी को ध्यान दीजिएगा, एस सी और एस टी की अगर बात करें तो इनको यहाँ पे एज में पाँच साल की छूट मिल जाएगी एक्स्ट्रा, और यहाँ पे ओबीसी की बात कर लेते हैं तो इनको एज में तीन साल का छूट मिल जाएगा। इस तरीके से इनकी भर्ती यहाँ पे कंप्लीट करवाई जाएगी। और आपको फेक एनएसक्यूएफ certificate अब नहीं बनवाना है, कसम खा लेना आप सभी को, मैं फेक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं बनवाऊंगा। कहीं से मान लो अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको पूरी ज़िंदगी आपको रिस्क रहेगा कब हमको जॉब से बाहर कर दिया जाए, ये चीज़ें किसी को नहीं पता होता, ठीक है। लेकिन पहली बार बीएसएफ ने एनएसक्यूएफ लागू किया और पहली बार में ही इनको इतना सारा चीज़ें झेलने को मिल गया। तो आगे आगामी भर्ती में भी एनएसक्यूएफ लगेगा, लेकिन आपको यहाँ पे सतर्क होने की आवश्यकता है। आप कर लीजिए कोर्स, जो भी दो तीन चार छः महीने होता होगा आप कर लीजिए, अगर आपको इसमें सिलेक्शन पाना है तो, ठीक है। तो चलिए फिर वीडियो आज की हमारी यहीं तक थी। आगामी दो महीने के अंदर अगर महीने की बात की जाए तो अभी बात करें यहाँ पर अक्टूबर तक आप सभी को बीएसएफ ट्रेडमैन की एक नई भर्ती देखने को मिलेगी। उसका प्रोसेस बहुत ही फास्ट करवाया जाए, क्योंकि 2024 की भर्ती है, 2024 बीत रहा है, तो बहुत ही फास्ट इस भर्ती का प्रोसेस करवाएंगे जिससे सिलेक्शन बच्चों का यहाँ पे जल्दी हो जाए, ठीक है।
हाइट आप सबकी यहाँ पे एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर लगने वाली है, ठीक है। रनिंग आप सभी का होगा यहाँ पे बात करें तो आप सभी की रनिंग यहाँ पे होने वाली है पाँच किलोमीटर। मैं फिर से लिख देता हूँ ताकि बच्चों को समझ में आना चाहिए, ठीक है। रनिंग आप सबका होने वाला है यहाँ पे पाँच किलोमीटर, आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा चौबीस मिनट के अंदर, ठीक है। आपकी हाइट यहाँ पे एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मांगी जाएगी, ठीक है। इन सारी चीज़ें आपके साथ यहाँ पर होने वाली है। मिनिमम वेट यहाँ पे पचास के जी होना चाहिए और मैक्सिमम कितना भी हो कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा बहुत मेडिकल में प्रॉब्लम क्रिएट होता है, लेकिन अपना वेट आप सभी कम कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए फिर आज की वीडियो हमारी यहीं तक थी। पसंद आई हो जानकारी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि बीएसएफ ट्रेडमैन की भर्ती के बारे में मैं आप सभी को सारी जानकारी वीडियो में प्रोवाइड करा दिया हूँ। और हमारे telegram channel को भी आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई भर्ती और नई जानकारी से, तब तक के लिए जय हिंद।